नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के चैनल स्टडी ScienTar पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम एक मेटल के बारे में डिस्कस करने वाले हैं जिसका नाम है sodium, जो कि काफी इंपॉर्टेंट मेटल है, इसलिए मैंने सोचा क्यों ना इसके ऊपर एक वीडियो बनाया जाए। दोस्तों आपको sodium के बारे में पता है, sodium का जो सिंबल होता है वो Na होता है, राइट दोस्तों। क्या होता है दोस्तों? Na। तो क्या दोस्तों आपको पता है sodium का सिंबल क्यों Na होता है? तो दोस्तों sodium का, sodium की जो खोज हुई थी वो 1807 में हुई थी, राइट दोस्तों। तो लैटिन में दोस्तों एक वर्ड है नेट्रियम। कौन सा दोस्तों? नेट्रियम। तो दोस्तों नेट्रियम ये जो वर्ड है लैटिन, इस वर्ड से दोस्तों sodium का सिंबल का नाम रखा गया है। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है। sodium का एटॉमिक नंबर 11 होता है, शॉर्टकट में लिख देता हूं, एटॉमिक नंबर sodium का 11 होता है। क्या होता है? 11। एट रूम टेम्परेचर sodium दोस्तों सॉलिड होता है। कैसा होता है दोस्तों? सॉलिड होता है। दिखने में कुछ, दिखने में कुछ सिल्वरी व्हाइट होता है, सिल्वरी व्हाइट इसका क्या होता है दोस्तों? रंग होता है, कलर होता है सिल्वरी व्हाइट। दिखने के लिए दोस्तों कुछ सिल्वरी व्हाइट कलर का होता है, बिल्कुल कुछ इस तरह। और हाँ दोस्तों, ये जो मेटल है दोस्तों ये वेरी रिएक्टिव मेटल है। कैसा दोस्तों? वेरी रिएक्टिव मेटल होता है sodium. साथ ही साथ दोस्तों वेरी सॉफ्ट भी होता है, यानी आप इसे नाइफ इजीली दोस्तों, नाइफ से क्या कर सकते हो, कट कर सकते हो इजीली दोस्तों, नाइफ से इजीली आप इसे कट कर सकते हो। इतना दोस्तों ये क्या होता है, सॉफ्ट होता है ये मेटल। जो पीरियोडिक टेबल होता है, पीरियोडिक टेबल में दोस्तों sodium को फर्स्ट ग्रुप में लोकेटेड किया गया है। ध्यान में रखना दोस्तों, पीरियोडिक टेबल में फर्स्ट ग्रुप में ये क्या होता है दोस्तों, लोकेटेड होता है। फर्स्ट ग्रुप में sodium पीरियोडिक टेबल में लोकेटेड होता है। आप इसे ग्रुप भी बोल सकते हो या कॉलम भी बोल सकते हो। तो फर्स्ट कॉलम या ग्रुप में इसे लोकेटेड किया गया है। sodium का जो एटम होता है दोस्तों, sodium का जो एटम होता है, इस एटम में दोस्तों 11 इलेक्ट्रॉन होते हैं, 11 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, 11 प्रोटॉन्स होते हैं, 11 प्रोटॉन्स होते हैं। और दोस्तों विथ, विथ आउटर जो शेल होती है दोस्तों, आउटर शेल में दोस्तों, आउटर शेल में दोस्तों एक वैलेंस इलेक्ट्रॉन होता है।
तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है दोस्तों, sodium के एटम में 11 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, 11 प्रोटॉन्स होते हैं। विथ आउटर जो शेल होती है उसमें दोस्तों एक क्या होता है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन। एक क्या होता है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन आउटर शेल में होता है। जब दोस्तों sodium की वाटर के साथ रिएक्शन होती है तो दोस्तों sodium hydroxide and hydrogen gas को प्रोड्यूस करता है। क्या करता है, sodium hydroxide and hydrogen gas को क्या करता है, प्रोड्यूस करता है। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है। और साथ ही साथ दोस्तों जब ये रिएक्ट होता है या बर्न होता है दोस्तों, बर्न होता है तब दोस्तों बर्न होता है तब दोस्तों इसका जो फ्लेम होता है वो येलो कलर का होता है। कैसा होता है, येलो कलर का ये फ्लेम के साथ जलता है, बर्न होता है। तो जब भी sodium बर्न होता है तो येलो फ्लेम के साथ बर्न होता है, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। जब वो जलता है तो येलो कलर की फ्लेम होती है। तो दोस्तों sodium काफी रिएक्टिव होता है। जब भी दोस्तों वो वाटर, वाटर, CO2 या मॉइस्चर इनके संपर्क में आता है तो दोस्तों वो क्या करता है, फायर को कैच करता है, फायर को दोस्तों कैच करता है। इसीलिए दोस्तों ये जो मेटल है, इस मेटल को दोस्तों हमेशा केरोसिन में केप्ट किया जाता है। केरोसिन का जो ऑयल होता है दोस्तों, इस केरोसिन ऑयल में दोस्तों हमेशा इसे क्या किया जाता है, केप्ट किया जाता है, रखा जाता है। तो दोस्तों बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, why sodium kept immerse in kerosene oil. तो दोस्तों केरोसिन के साथ sodium का कोई रिएक्शन नहीं होता, यानी सो-, sodium जब केरोसिन में होता है तो दोस्तों उसके साथ कोई रिएक्शन नहीं होता है और वो फायर को कैच नहीं करता। इसीलिए दोस्तों sodium को केरोसिन में रखा जाता है। अगर दोस्तों उसे बाहर रख दिया तो सडनली दोस्तों एटमॉस्फेयर में जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है या मॉइस्चर होता है उसे वो रिएक्ट होता है और फायर को कैच करता है। इसीलिए दोस्तों sodium को क्या किया जाता है, हमेशा kerosene oil में क्या किया जाता है दोस्तों, केप्ट किया जाता है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये छोटा सा वीडियो आपको समझ में आया होगा। मिलते हैं इसे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया।